नमस्कार मैं बेप्रकास संसिटी न्यूज में आपका स्वागत है गोपाल गंज और मोकामा का नतीजा आ चुका है मोकामाक में राज़त ने जीत का परचम लहराया तो वहीं गोपाल गंज की सीट में बीजेपी ने अपना जंडा गार दिया अनन सिंग की पतनी नीलम देवी ने मोगामा से जीत हासिल की तो वहीं वीजेपी की उमिद्वार कुसुम देवी ने गोपाल गंज से अपने जीत दर्ज किये अनन सिंग के समर्थंग लगाता दावा कर रहे थे कि हमारे और आपको बताते चलेंगी अनन सिंग के यहां कल रा पूरा खरा उत्रा और वो सब लोग उनका खाना कोई बरवाद नहीं हुआ, उनके समर्था काफी जोस में थे, लेकिन गोपाल गंज जो है वहाँ पर तेजसी आदब कहां चूप गए, तेजसी आदब ने पूरी मेहनत की थी, आप उनके मेहनत को कम नहीं कर सकते, और जहां तक है, बीजेपी ने भी अपनी अस्तर से कोई कोर्सर नहीं छोरी, लेकिन गोपाल गंज का सीट आखिर, क्या वज़ा हो गया कि लिटक गया, तो अगर आप चुनाओ के नदीजे देखेंगे, तो उसमें जो उनकी मामी है, इंदरा यादब, क्या उनकी तरफ से जो को हराने का काम किया, क्योंकि अगर 1789 भोट लगभाग, 1800 भोट के आसपास मान के चलिए, जिसकी वज़े से जो है, बीजेपी जीती है, अगर उनकी मामी खड़ी नहीं होती, या वशी की पार्टी खड़ी नहीं होती, तो साय तेजसी आदब को हराना मुश्किल था, राज चुनाओ हार गई, और बीजेपी चुनाओ जीत गई, हलाकि चुनाओ में जो है, अंक का आखड़ा होता, जिसका आखड़ा आया, वो जीतेगा, तो निचित तोर पर, हलाकि इस मामले में तेजसी आदम ने क्या आदम, तेजसी आदम ने ये कहा कि हमने पूरी कोशिश की, और उन्होंने साथ में ये भी कहा कि हम गुपाल गंज की सीट पर पूरी मेहनत की, और उन्होंने जीत, दर्ज करने वाले दोनों परत्यासियों को जीत की बधाई दे, और दोनों जिगासे जो प्रत्यासि जीते हैं उन दोनों प्रत्यासी को भी हमारी शुक्प काम नाए हैं और उमीद करेंगे कि अपने जEZन्ता ने उन पर भरोसा किया है, उन भरोसा पर उतरने का काम करें। और आप सब लोग जान रहे हैं कि ये चुना मुकामा का एक तर्फा रहा और गुपाल गंज की जहां तक बात की जाए जहां 2020 में हम 40,000 से हारते थे इस बार सिंपती फैक्टर होने के बावजूद भी मात्र भाजपा जो है सत्रा सो वोटों से ही केवल हारी है वो कापला दिल्चस्व रहा है जो हम लोगों का प्रयोग था वो काफी हद तक सफल रहा है और आप सब लोग जान रहा है इस बीच था जहां दिवाली और चट दोनों तुरहार का मौसम था लेकिन फिर भी जहां 40,000 से हम लोग भारते थे वही आज केवल सिंपती फैक्टर होने के बावजूद भी 1700 वोट से ही हमारी गुपाल गंज में हार हुई है यानि जनता जो है गुपाल गंज की जो बीजेपी का जो कोर वोटर है वो कहीं ना कहीं से जो लोग क्लेम करते थे कि फन्ला जो है हमारा ही वोटर है उस पे सानने का काम किया है और हम सभी महागरबंधन की जितनी पार्टियां है उनके नेताओं को उनके कारकरताओं को भी धन्यवाद देना चाहेंगे अम मानने मुख्यमंत्री जी को हम पार्टी के नेता को लफ्ट पार्टियों के नेताओं को कॉंग्रिस पार्टी के नेताओं क जिन्दे की भागदोर भरे सफर में हमें चाहिए एक नई ताज़गी अब सफर चाहे कोई भी हो हर सफर में मिलेगी नई ताज़गी का अहसास तो बस एक प्याली चाय और अपने हर सुबह और शाम को बनाए खास बंगाल गोल्ड टी चाय एक अनोखा मिश्रत करकपन और भरपूर ताज़गी का अहसास बंगाल गोल्ड टी